हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Sandeep Kumar Gour और स्वागत है आपका मेरे चैनल में, जिसमें हम डिस्कस कर रहे हैं डिस्क्रीट मैथमेटिक्स के अंतर्गत Graph Theory पर। और आज की वीडियो हम देखने वाले हैं representation ofgraph. तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे कि आपको आने वाले लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन प्राप्त हो सके। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, representationsofgraphs में हम यहाँ पे तीन प्रकार का रिप्रेजेंटेशन देखेंगे। ग्राफ को हम तीन प्रकार से यहाँ पे रिप्रेजेंट कर सकते हैं। पहला होता है adjacency matrix और दूसरा होता है incidence matrix. ये दोनों ही हमारे मैट्रिक्स रिप्रेजेंटेशन कहलाते हैं। और जो थर्ड होता है वो है adjacency list. इसको हम लिंक्ड रिप्रेजेंटेशन या फिर एडजेसेंसी स्ट्रक्चर रिप्रेजेंटेशन भी कहते हैं। तो इन तीनों को हम एक एक करके अब देख लेते हैं, एग्जाम्पल के साथ देखेंगे। सबसे पहला कौन सा है हमारा adjacency matrix. इनको हम अनडायरेक्टेड और डायरेक्टेड ग्राफ दोनों के लिए देखेंगे। पहला एग्जाम्पल देखते हैं जिसमें हमने एक अनडायरेक्टेड ग्राफ बनाया हुआ है और इसके लिए देखते हैं कि adjacency matrix किस प्रकार से बनेगी। तो दोस्तों, यदि हम adjacency matrix बना रहे हैं तो यहाँ पे जो मैट्रिक्स बनेगी वो स्क्वायर मैट्रिक्स बनेगी। स्क्वायर मैट्रिक्स बनेगी, that means यहाँ पे नंबर ऑफ रोज और नंबर ऑफ कॉलम्स बराबर होंगे। क्यों बराबर होंगे? क्योंकि हम यहाँ पे दोनों तरफ ही जो नंबर ऑफ वर्टाइसेस रहते हैं उनको लेते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे जैसे इसके करस्पॉन्डिंग मान लीजिए हम कोई मैट्रिक्स बना रहे हैं तो यहाँ पे वर्टेक्स कितने हैं? चार। तो V one, V two, V three, V four, इस तरह से रोज आ जाएंगी। और कॉलम भी आपके कौन से रहेंगे? V one, V two, V three, V four. तो इस तरह से आप देख रहे हैं कि ये जो मैट्रिक्स बनी है वो फोर क्रॉस फोर की बन गई है। तो ये स्क्वायर मैट्रिक्स हमारी कहलाती है। ठीक है, अब यहाँ पे जो इसके अंदर हमको एंट्री करनी है उसके लिए हमको क्या देखना है कि कौन सा वर्टेक्स किस वर्टेक्स से एडजेसेंट है। जैसे सबसे पहले बात करते हैं we one पर, तो ग्राफ में देखते हैं we one को। We one को यदि आप देखें तो we one से we to adjacent है, we three adjacent है और we four adjacent है। तो जो भी इस वर्टेक्स से एडजेसेंट है उसके सामने हम वन की एंट्री करेंगे और यदि इससे कोई एडजेसेंट नहीं है तो वहाँ पे जीरो की एंट्री करेंगे। जैसे we one से we one self loop नहीं है इसलिए यहाँ पे जीरो आएगा, और we one से we to adjacent है इसलिए वन आएगा, we one से we three भी एडजेसेंट है इसलिए वन आएगा, और we one से we four भी एडजेसेंट है इसलिए वन आएगा। यदि एडजेसेंट नहीं है तो जीरो की एंट्री होगी और यदि एडजेसेंट है तो वन की एंट्री होगी। अब जैसे we to के लिए देखते हैं तो we to से we one और we three adjacent है, we to से we one और we three adjacent है, तो दोनों में एंट्री हमने यहाँ वन वन कर दी है और यहाँ पे आ गया जीरो और यहाँ पे आ गया जीरो। अब देखते हैं we three के लिए, तो दोस्तों यहाँ पे we three से देखते हैं, we three से we one adjacent है, we to adjacent है और we four adjacent है। तब यहाँ पे आ गया we one adjacent है, we to adjacent है और we four adjacent है। सेल्फ लूप नहीं है इसलिए यहाँ पे जीरो। We four से देखते हैं तो we four से we one और we three adjacent है, we four से we one और we three, तब यहाँ पे दोनों जगह जीरो एंटर कर देंगे।
ओके फ्रेंड्स, तो ये सिंपल सा है बिल्कुल। जो भी वर्टेक्स आपकी एडजेसेंट है उनके बीच में आपको वन की एंट्री करनी है, अदरवाइज आपको जीरो एंटर यहाँ पे कर देना है। तो ये कहलाता है adjacency matrix representation for undirected graph. अब देखते हैं डायरेक्टेड ग्राफ के लिए। डायरेक्टेड ग्राफ के लिए भी कंसेप्ट यही है कि अगर कोई एडजेसेंट वर्टेक्स है तो उसके बीच में वन की एंट्री कर देना है, लेकिन यहाँ पर हमको डायरेक्शन का ध्यान रखना पड़ेगा। यहाँ पर बनाते हैं हम matrix V one, V two, V three, V four, V one, V two, V three, V four. अब यहाँ पे एडजेसेंट का मतलब क्या है, जैसे we one से देखते हैं तो we one से आउटगोइंग एज आपको देखनी पड़ेगी। We one से आउटगोइंग एज अगर आप देखते हैं तो we one से आउटगोइंग कहाँ जा रहा है, we to पे, और उसके साथ साथ कहाँ जा रहा है, we three पे। We four पर आउटगोइंग एज नहीं है, ये इनकमिंग है। तो we one के जो एडजेसेंट है वह है we to और we three कहलाएगा। तब we one का एडजेसेंट कौन हो गया, we to और we three. We one और we four के सामने जीरो को एंटर कर देना है। We to, we to के सामने देखते हैं, we to के जो आउटगोइंग एज है वो सिर्फ कहाँ पर है, we three पर, ठीक है। तो we to की जो आउटगोइंग एज है वो कहाँ पर है, we three पर, इसलिए यहाँ पे वन की एंट्री हो जाएगी, बाकी ये सब जीरो हो जाएंगे। We three से देखते हैं, we three से अगर आप आउटगोइंग एज देखते हैं तो कहाँ मिल रही है, सिर्फ we four पर। तो we three से सिर्फ आउटगोइंग एज कहाँ पर है, we four पर, तब ये तीनों के सामने जीरो आ जाएगा। इसके बाद we four से देखते हैं, we four से एडजेसेंट सिर्फ we one है, तो यहाँ पे वन आ गया और बाकी सब जीरो हो गए। ओके फ्रेंड्स, तो ये है adjacency matrix representation for directed graph. Next है incident matrix representation. इसके लिए भी हम यहाँ पे अनडायरेक्टेड ग्राफ और डायरेक्टेड ग्राफ दोनों के लिए देखेंगे। अब यहाँ पे क्या होता है दोस्तों, जैसे इससे पहले हमने देखा था, इसमें उसमें हमने दोनों तरफ वर्टेक्स पे कॉम्बिनेशन लिया था, इसलिए वो स्क्वायर मैट्रिक्स बनी थी। लेकिन यहाँ पर अब वर्टेक्स और एजेस का कॉम्बिनेशन लिया जाता है, इसलिए यहाँ पे ज़रूरी नहीं कि स्क्वायर मैट्रिक्स आपकी बने। जैसे इसके लिए अगर हम मैट्रिक्स बनाते हैं तो एक तरफ आपका वर्टेक्स आएंगे, तो यहाँ पे वर्टेक्स आ गया है V one, V two, V three और we four. और कॉलम्स के लिए यहाँ पे एजेस आप लेते हैं, तो एजेस को क्या क्या है, E one, E two, E three, E four, E five. ठीक, इस तरह से आपकी मैट्रिक्स बनेगी। अब यहाँ पे आपको क्या देखना है, इंसिडेंस देखना है। इंसिडेंस मतलब कौन, किस वर्टेक्स से कौन कौन सी एज इंसिडेंट हो रही है। जैसे यदि बी वन से देखें तो बी वन पे कौन कौन सी एज इंसिडेंट हो रही है, ई वन, ई फोर और ई फाइव। तब इनके सामने वन आ जाएगा, E one, ई फोर और ई फाइव। बाकी जो एज बच गई है उनके सामने जीरो लिख दीजिए। इसी तरह we to के लिए देखते हैं तो we to से कौन कौन सी एज इंसिडेंट हो रही है, ई वन और ई टू। तब यहाँ वन आ गया और यहाँ पर वन आ गया, बाकी सब जीरो। We three के लिए देखते हैं तो क्या क्या एज है, ई टू है, ई थ्री है और ई फाइव है। ई टू है, ई थ्री है और ई फाइव है, तब ई वन और ई फोर जीरो हो जाएंगे। इसके बाद we four के लिए देखते हैं, तब यहाँ we four के लिए क्या है, ई थ्री और ई फोर। We four के लिए है ई थ्री और ई फोर, तब ई वन, ई टू और ई फाइव को जीरो एंटर कर दीजिए। ठीक है, तो ये कहलाता है incidence matrix. अब यही देखते हैं हम डायरेक्टेड ग्राफ के लिए। डायरेक्टेड ग्राफ के लिए देखते हैं तब थोड़ा आपको ध्यान रखना पड़ेगा इनकमिंग और आउटगोइंग एज के लिए। ठीक है, किस तरह बनेगी देखते हैं। मैट्रिक्स तो आपकी सेम बनेगी, वर्टाइसेस लेना है इस तरफ और यहाँ पे एजेस लेना है, E one, E two, E three, E four, E five. ठीक, अब देखिए we one के लिए देखना है तो आपको ये देखना पड़ेगा कि कौन सी एज इनकमिंग है और कौन सी एज आउटगोइंग है। ठीक है, यदि एज नहीं है तब तो वहाँ पे जीरो आ जाएगा, लेकिन यदि आउटगोइंग एज है तब आपको वन लिखना है और यदि इनकमिंग एज है तब आपको माइनस वन लिखना है। जैसे बी वन से आप देखिए ई वन जा रहे हैं, ई वन इंसिडेंट हो रहा है, तो ई वन क्या है, आउटगोइंग है, अब ई के सामने आएगा वन। फिर ई फाइव, ई फाइव भी क्या है, आउटगोइंग, इसलिए ई फाइव के सामने भी क्या आएगा, वन। फिर ई फोर, ई फोर आप देखिए ई फोर क्या है, इनकमिंग है, इसलिए ई फोर के सामने माइनस वन आएगा। बाकी जो एज इंसिडेंट हो ही नहीं रही है, ना ही तो इनकमिंग है ना ही आउटगोइंग, तो उनके सामने क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, जैसे ई टू और ई थ्री। अब we to के लिए देखते हैं, देखिए we to पे आउटगोइंग एज क्या है, ई टू, तब ई टू के सामने क्या आएगा, वन। इनकमिंग एज क्या है, ई वन, तब ई वन के सामने क्या आएगा, माइनस वन। बाकी कोई भी एज नहीं है तो फिर zero zero zero. V three के लिए देखते हैं, वी थ्री ई टू जो एज है वो इनकमिंग हो रही है, इसलिए यहाँ पे minus one. E three outgoing है इसलिए one. E four, E five, E five भी इनकमिंग है इसलिए माइनस वन, बाकी सब जीरो। ठीक है, तो इनकमिंग के लिए माइनस वन लिखना है, आउटगोइंग के लिए वन लिखना है और रिमेनिंग के लिए जीरो है। बी फोर के लिए देखते हैं, बी फोर पे आउटगोइंग क्या है, ई फोर, तब ई फोर के लिए क्या हो गया, वन। इनकमिंग कौन सी है, ई थ्री, तब ई थ्री के लिए हो गया माइनस वन और बाकी सब के लिए हो जाएगा जीरो। तो यहाँ पे इस तरह से आप incidence matrix बनाएंगे डायरेक्टेड ग्राफ के लिए।
थर्ड रिप्रेजेंटेशन है adjacency list का। तो इसके लिए देख लेते हैं, जैसे यहाँ हमारे पास यहाँ पे अनडायरेक्टेड ग्राफ दिया हुआ है और एक नीचे डायरेक्टेड ग्राफ दिया हुआ है। पहले अनडायरेक्टेड के लिए देख लेते हैं। तो यहाँ पर अब आपको एक टेबल बनानी है। पहला कॉलम लेते हैं वर्टेक्स, जितने भी आपको ग्राफ में दिए हुए हैं, और दूसरा जो कॉलम है वो है adjacency list का। कितने वर्टेक्स दिए हुए हैं यहाँ पे? ए, बी, सी, डी और ई। अब यहाँ पर यदि हम ध्यान से देखें तब ए का एडजेसेंट कौन कौन है? बी और सी। तब ए के सामने जो उसकी लिस्ट बनेगी उसमें दोनों वर्टेक्स को आप लिख दीजिए लिस्टिंग करके। तब ए के एडजेसेंट कौन कौन हो गया? बी और सी, तो हमने यहाँ पे बी सी लिख दिया। इसी तरह बी का देखते हैं तो क्या है? ए और सी। फिर सी के देखते हैं तो सी के हैं ए बी डी। डी का देखें तो सिर्फ सी है, और यदि ए का देखें तो ए का कोई भी एडजेसेंट यहाँ पे नहीं है, इसलिए ई के सामने आएगा नल। ओके, सिंपल है, जो भी एडजेसेंट है उस उन वर्टेक्स के नाम आपको सामने लिख देना है, तो वह कहलाएगी adjacency list. डायरेक्टेड ग्राफ के लिए देखते हैं तब टेबल कुछ इसी तरह बनेगी, वर्टेक्स और adjacency list. वर्टेक्स सारे आ जाएंगे जितने आपको ग्राफ में दिए हुए हैं, ए है, बी है, सी, डी और ई। पर अब आपको यहाँ पे क्या ध्यान रखना है, इनकमिंग एज और आउटगोइंग एज। जो भी यहाँ से आउटगोइंग एज है वही उनके इंसिडेंस कहलाएंगे या वही उनके एडजेसेंट कहलाएंगे। जैसे ए से अगर देखें तो बी, सी, डी तीनों आपको एडजेसेंट दिख रहे हैं, लेकिन जो आउटगोइंग एज है वही एडजेसेंट कहलाते हैं डायरेक्टेड ग्राफ में। तब ए से बी है, तब यहाँ पे क्या आएगा, सिर्फ बी आएगा, और ए से सी, तो यहाँ पे सी आ जाएगा। ए से डी हम नहीं लिखेंगे क्योंकि ये जो एज है वो इनकमिंग है, ठीक है। तो जो आउटगोइंग एज है उन्हीं के बेस पर आपको वर्टेक्स यहाँ पे लिखना है। बी के लिए देखते हैं तो बी से सी है, बी से ए नहीं लिखेंगे क्योंकि ये इनकमिंग एज है। इसके बाद सी से आते हैं तो सी से देखिए सिर्फ डी मिलेगा। फिर डी पर आते हैं तो डी से आपको मिलेगा ए और ई, और ई पर आते हैं तो ई से मिलेगा सी। ओके फ्रेंड्स, तो ये था हमारा adjacency list. तो दोस्तों आज की वीडियो हमने देखा है कि ग्राफ का रिप्रेजेंटेशन किस तरह से किया जाता है। यदि आपको आज का वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.